हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सबको। The round circle के नॉलेज सर्कल में आप लोगों का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे pakistan में क्या चल रहा है। फोक तो चल नहीं रहा, पर फोक से कम भी नहीं चल रहा वहाँ के एजुकेशन सेक्टर में। वैसे मैं कभी तारीफ नहीं करना चाहता था pakistan की, पर उन्होंने काम ही ऐसा कर दिया है। आपको पता ही होगा coronavirus की वजह से सारे स्कूल बंद हैं, इससे बच्चों को पढ़ाई में नुकसान हो रहा था। तो इसी को देखते हुए pakistan ने स्पेशली एक अलग टीवी चैनल बना दिया जिसका नाम है Tele School, जो सुबह के आठ बजे से शाम के छः बजे तक चलता है, जिसमें पहली से बारहवीं क्लास तक क्लास लगती है। उनके अलग अलग टाइम पे जो शेड्यूल बना हुआ है उनका। यह फैसला इमरान सरकार द्वारा लिया गया है। इसकी शुरुआत चौदह अप्रैल से की गई थी, जिसे इकतीस मई तक चलाने की तैयारी है। पर वहाँ की आवाम ने अपने वजीर आलम से गुजारिश की है इसे हमेशा के लिए चलने दें, जिससे गरीब बच्चे जो स्कूल नहीं जा पाते उनकी बड़ी मदद होगी। ये लेटर वहाँ नौ अप्रैल को मिनिस्ट्री ने सारे केबल वालों को भेजा था। इसे बताया गया कि आपको एक चैनल ऐड करना है जिसका नाम है Tele School, जो चौदह अप्रैल से शुरू होगा और ये उनकी फ्रीक्वेंसी डिटेल भेजी गई थी। वहाँ के एजुकेशन मिनिस्टर ने बताया कि एक स्पेशल चैनल होगा जिसका नाम Tele School होगा, जो हर जगह जो डी टू एच होते हैं, जो केबल होते हैं, जो फ्री चैनल जैसे हमारे यहाँ डी डी चैनल होता है, ये हर जगह देखा जाएगा। उन्होंने बताया जो उनका पी टी वी चैनल जो स्टेट ओन कंपनी उनकी, उसके साथ तीन महीने का एग्रीमेंट किया गया है, जिसे बढ़ाया भी जा सकता है। और वहाँ के पीएम इमरान खान ने खुद एक इच्छा जाहिर की इसको बढ़ाया जाए ताकि बच्चों को इससे मदद मिल सके। जो पढ़ाया जाएगा वो उसी जो भी सिलेबस होगा, जो भी करिकुलम होगा, वही जो pakistan के स्कूल में जो नॉर्मल सिलेबस होता है उसी के हिसाब से सेट किया गया है। वैसे तो pakistan में कोई भी काम जल्दी नहीं होता, पर शुक्र है उन्होंने यहाँ जल्दबाजी दिखाई और एक महीने से भी कम टाइम में ये सब कुछ कर दिखाया उन्होंने, जो एक अच्छी बात है। और अब मैं आपको ये टाइम टेबल दिखा रहा हूँ जो वहाँ की क्लास के लगते हैं। सुबह आठ से साढ़े आठ उनकी इस्लामिक क्लास लगती है और साढ़े आठ से सवा नौ फिर केजी और फर्स्ट क्लास के लगते हैं और सवा नौ से दस दूसरी क्लास, और ऐसे ही उनकी सारी क्लास लगती हैं जो छः बजे तक चलती हैं और लास्ट में सबसे ट्वेल्थ क्लास के लिए जाती है। तो क्या कारण है वहाँ अचानक ऐसे एक टीवी चैनल चालू करवा दिया गया और इंडिया की तरह ऑनलाइन क्लासेस क्यों नहीं लग रही? देखिए, ये pakistan जैसी एक देश के लिए पॉसिबल नहीं है जहाँ ऑनलाइन पढ़ाना इतना आसान नहीं कि वहाँ किसी भी टाइम शिफ्ट कर सकें कि आपकी ऑनलाइन क्लासेस लगेंगे आजकल। वही नहीं, कहीं बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, अफगानिस्तान, यहाँ भी कहीं ना कहीं पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वहाँ सिर्फ छत्तीस परसेंट लोगों के पास मोबाइल इंटरनेट है और है भी कुछ लोग इसमें ऐसे हैं जिनको अच्छी तरह चलाना नहीं आता, और कई घर में तो सिर्फ एक फ़ोन होता है। और बल्कि जो उनकी स्टेट टेलीविज़न कंपनी है पीटीवी, वो pakistan के नाइन्टी परसेंट हिस्से को कवर करती है और कहीं ना कहीं सिक्सटी थ्री परसेंट घरों के पास एक टीवी है। तो कहीं ना कहीं आसान है टीवी में क्लास लेना ऑनलाइन क्लास के। ऐसा क्यों है वहाँ सिर्फ छत्तीस परसेंट लोगों के पास फ़ोन है? आपको पता ही होगा मेनली इंटरनेट उन्हीं के पास होते हैं जो थोड़े पढ़े लिखे होते हैं। नो ऑफेंस, पर आप ये देख ही सकते हो उनकी लिटरेसी रेट सिक्सटी परसेंट के करीब है, जो कहीं ना कहीं कम है। इंडिया की भी ज़्यादा नहीं है, इंडिया की भी एट्टी से एट्टी फाइव के बीच है। जो इस्लामाबाद का एरिया है, यहाँ आप यहाँ कह सकते हो थोड़ी एटी से सेवेंटी के बीच है, और थोड़ी बहुत आप लाहौर में कह सकते हो पचास से साठ परसेंट है, और ज़्यादा कहीं भी लिटरेसी रेट pakistan में नहीं है।
देखिए, लिटरेसी रेट तभी अच्छा होता है जब बच्चों पे शुरू से ध्यान दिया जाए। एक से पाँच साल की उम्र में बच्चा सबसे जल्दी सीखता है, क्योंकि एक खाली घर की तरह है जिसमें आप सफाई भी रख सकते हो और गंदगी भी फैला सकते हो, ये आपके हाथ में है। एक बच्चा क्या देखता है? नॉर्मली कार्टून ही देखता है, पर वहाँ ज़्यादा कार्टून है नहीं। जो एक अच्छा कार्टून वहाँ सिमसिम हमारा आता था, उसे ही बंद करवा दिया। अगर बच्चे कार्टून नहीं देखेंगे तो फिल्में देखेंगे जिसमें मार लूट होती है, तो बच्चा क्या सीखेगा? बच्चों के दिमाग पर सबसे ज़्यादा असर शुरू से ही पड़ने लगता है। और जो बच्चों के सामने दिक्कत आती है वहाँ है तीन तीन लैंग्वेज सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं। जैसे हमारे यहाँ इंडिया में है दो लैंग्वेज सब्जेक्ट हैं, हिंदी और इंग्लिश, पर pakistan में तीन लैंग्वेज सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू। बच्चा लैंग्वेज सब्जेक्ट ही पढ़ता रह जाएगा तो और सब्जेक्ट कब पढ़ेगा? तीन लैंग्वेज सब्जेक्ट कम नहीं होते। वैसे उर्दू जो वहाँ की नेशनल लैंग्वेज तो है, पर मदर टंग सिर्फ आठ परसेंट लोगों के लिए है, इसलिए इसको पढ़ने में दिक्कत आती है और कहीं ना कहीं ये most hated and difficult subject है pakistan के अंदर। अब बात करते हैं थोड़ी इंडिया में, इंडिया में क्या इफेक्ट पड़ा है हमारे education सेक्टर में। देखिए, जो भी मेनली एंट्रेंस एग्जाम होने थे, जो भी कंपटीशन एग्जाम होने थे, वो सारे पोस्टपोन हो चुके हैं और स्कूल कॉलेज बंद हो चुके हैं सारे। और जितने भी स्कूल कॉलेज थे नॉर्मली मोस्टली सब में ऑनलाइन क्लास लग रही है। सिर्फ कुछ ही ऐसे हैं जो थोड़े छोटे लेवल पे स्कूल हैं, तो वहाँ आप कह सकते हो ऑनलाइन क्लासेस पॉसिबल नहीं है, इसलिए वहाँ कोई पढ़ाई नहीं हो रही। इससे सबसे ज़्यादा नुकसान बच्चों को है। ये आप अपनी स्क्रीन में देख रहे हो, ये बच्चों की ऑनलाइन क्लासें लग रही हैं। मैं बच्चों को बोलना चाहता हूँ ये टाइम है पढ़ लो, क्योंकि अगर बाद में अभी नहीं पढ़ें तो बाद में बहुत प्रेशर बनेगा जब लॉकडाउन हटेगा और आपको बहुत दिक्कतें होगी पढ़ने में। ये थी हमारी एक छोटी सी पेशकश pakistan के education system पर। उम्मीद आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, share, subscribe and have a good day.